हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने वेजिटेबल Red Sauce Pasta बनाने जा रही हूँ। तो इसे बनाने के लिए देखिए कि हम किस तरह से बनाते हैं Red Sauce Pasta. ये मैंने 400 ग्राम पास्ता लिया है, आप किसी भी आकार का ले सकते हैं। सबसे पहले हम इसे उबालेंगे, तो इसके लिए पानी उबलने के लिए रखेंगे और इसमें एक चम्मच ऑयल डालेंगे, एक चम्मच नमक डालेंगे और जब इसमें अच्छे से उबाला जाएगा तब हम इसमें पास्ता डालेंगे। वन टीस्पून मैंने इसमें नमक भी डाल दिया है। अब इस पानी में बहुत अच्छे से उबाल आ गया है, इसमें हम पास्ता डालेंगे और इसे सॉफ्ट होने तक उबालना है। पास्ता उबलने में टाइम लगता है, बीच-बीच में चलाते रहेंगे। जब तक पास्ता उबलता है तब तक हम बाकी की तैयारी कर लेंगे। ये मैंने चिली फ्लेक्स लिए, शेजवान सॉस, नमक स्वाद अनुसार, मैजिक मैगी मसाला एक pouch, tomato ketchup, red chilli sauce, half cup टमाटर बारीक कट किए हुए, हाफ कप प्याज बारीक कट की हुई, वन टेबल स्पून हरा धनिया बारीक कट किया हुआ, हाफ कप शिमला मिर्च ये भी बारीक कट की हुई है। अब हम पास्ते को चेक कर लेंगे। पास्ता हमारा अच्छे से उबलकर तैयार हो गया है। इसे हम चल्ली में पसा लेंगे, सारा पानी निकाल देंगे और पानी को अलग कर देंगे। अब हम कढ़ाई को दोबारा से गैस पे रखेंगे, गैस ऑन कर लेंगे। इसमें टू टेबल स्पून ऑयल डालेंगे, ऑयल को गर्म होने देंगे। जब ऑयल गर्म हो जाएगा तब हम इसमें प्याज डालकर गोल्डन होने तक भूनेंगे। अब ऑयल गर्म हो गया है, इसे प्याज डालकर अच्छे से भूनेंगे। जब प्याज अच्छे से भुन जाएगी तब हम इसमें कटी हुई शिमला मिर्च भी डाल देंगे। अब ये प्याज हमारी भुन गई है, इसमें शिमला मिर्च डाल देंगे, इसे भी भून लेंगे अच्छे से। अब मिर्च भुन गई है, इसमें हम टमाटर डालेंगे, इसे भी अच्छे से मिक्स कर कर भून लेंगे। अब ये हमारे तीनों वेजिटेबल भुन गई हैं। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। नमक एक चम्मच, सॉस में भी नमक होता है तो इस हिसाब से कम डालेंगे। और पास्ते उबालने में भी मैंने डाला था दो चम्मच शेजवान सॉस, ये मैंने दो चम्मच भर के डाली है शेजवान सॉस। कोई भी सॉस कम ज़्यादा अपने टेस्ट के हिसाब से कर सकते हैं। फोर टीस्पून टमाटो केचप, चार चम्मच सॉस डालेंगे।
टू टीस्पून चिली सॉस, दो चम्मच। अब हम इसमें मैगी का मसाला भी डाल देंगे पूरा पाउच और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। अच्छे से भून लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा और रेड कलर लाने के लिए इसमें या तो रेड कलर डाल देंगे फ़ूड कलर एक पिंच, या फिर हाफ़ टी स्पून इसमें हम देगी लाल मिर्च डाल देंगे। मैं देगी लाल मिर्च डाल रही हूँ, कलर नहीं डाल रही। इसको भी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ये हमारी रेड सॉस बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसमें उबला हुआ पास्ता मिक्स करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और भून लेंगे। अब मैं इसमें सारा पास्ता डाल दूँगी, अच्छे से मिक्स करके इसे भूनूँगी। इसे हमें लो मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भूनना है, जिससे कि मसाला पास्ते के अंदर अच्छे से चला जाए। अब इसे भूनते हुए पाँच छः मिनट हो गई हैं, बहुत अच्छे से भूनना है इसको। अब हम इसमें थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डालेंगे और कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे, जब ये बहुत अच्छे से भुन जाएगा। अब इसे भुनते हुए 10 मिनट हो गई हैं। अब मैं इसमें चिली फ्लेक्स डालूँगी। और कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। अब ये हमारा वेजिटेबल Red Sauce Pasta बनकर तैयार हो गया है। Thank you.